पारत शिवलिंग संसार का अद्विदिय और देवताओं की तरफ से मनुश्यों को मिला हुआ वर्दान है इसकी पूझा हर्चना करने से व्यक्ति को सब कुछ मिल जाता है इसके दर्शन से पूर्व जन्म के पाप श्रे हो जाते हैं और सौभागय का उधे होने लगता है इसलिए तो कहा गया है कि जिसके घर में पारत शिवलिंग होता है उस घर में सर्द सिद्यों परमात्मा के साहित उपस्थित रहती है वह अगली पीरियों तक के लिए श्रिद्धी श्रिद्धी और स्थाई लक्ष्मी को स्थापित कर लेता है जिस घर में पारत शिवलिंग होता है वहां धन धान्य से परिपूर और दुर्गणों से मुक्त होता है नवग्रहों से जो अनिष्ट प्रभाव का भेह होता है उससे मुक्ती भी प्रारत शिवलिंग से प्राप्थ होती है शिव पुराण में कहा गया है कि इसकी अर्चना से यम्राज का दूद्ध भी शांत होकर वापस चला जाता है पारत शिवलिंग की भक्ति भाव से पूचा अर्चना करने से संतान हीं दमपती को भी संतान रत की प्राप्ती हो जाती है बारा जोते लिंग के पूजन से जितना पूण्य काल प्राप्त आपको होता है उतना पूण्य पारत शिवलिंग के दर्शन मात्र से ही मिल जाता है शास्त्रों के नुसार रामन रसिद्धी योग था और उसने पारत शिवलिंग की पूजा कर शिव को पूण प्रसन कर लेकर विपरीत परिस्तितियों से पड़े होकर सभी प्रकार की बाधाओं, कश्टों और समस्याओं के होते हुए भी जीवर में अपने लक्षे को प्राप्त करना चाहते हैं या जो व्यक्ति आर्थिक, व्यापारिक और भौत एक द्रिस्ति से पूर्ण सुख प्राप्त करना चाहते हैं उन्हें अपने घर में अवश्य ही पारत शिवलिंग की स्थापना करनी चाहिए पारत शिवलिंग बहुत ही पूर्ण्य फलदाई और स्वभावद आयक होता है पारत शिवलिंग के महत्व का वर्णन ब्रह्म पुराण, शिव पुराण अपनिष्ट आदी अनेक क्रंथों में किया गया है पारत शिवलिंग से आकाल मृत्यू का भे समाप्थ हो जाता है धर्म शास्त्रों के नुसार पारत शिवलिंग साक्षाद भगवान शिव का ही रूप है इसलिए इसकी पूजा विदी विधान से करने से कई गुनाफ फल आपको प्राप्थ होता है और आपकी हर मनुकामनाए पून हो जाती है घर में पारत शिवलिंग स्वभाग्य, शांती, स्वास्ते, सुरक्षा के लिए अत्यधिक स्वभाव शाली है दुकान, ओफिस, फैक्टरी, व्यपार को बढ़ाने के लिए पारत शिवलिंग का पूजा एक अच्चूक उपाय है शिवलिंग के मात्र दर्शन से ही स्वभाग्य, शाली होता है इसके लिए किसी प्रान प्रतिष्ठा के आवश्चकता नहीं पर इसके ज्यादा लाब उठाने के लिए पूजन विधी ठीक होनी चाहिए अब आपको बताते हैं इसकी पूजन की विधी दोस्तों पारत शिवलिंग की पूचा अर्चना का तरीका सामाने शिवलिंग के समान ही होता है सरप्रधम शिवलिंग को सफेद कपड़े पर आसन पर रखे सोयम पूर्व उत्तर दिशा की और मू करके बैठ जाए अपने आसपास चल, गंगा जल, रोली, मौली, चावल, दूद, हल्दी, चंदर इत्यादी रखे सबसे पहले पारत शिवलिंग के दाहिने तरफ दीपक जला कर रखे थोड़ा सा जल हात में लेकर तीन बार आपको मंत्रों का उच्चारण करना होगा और उच्चारण करके उस चल को ग्रहन करना होगा दोस्तों अब आपको हम चार खास मंत्र बताने चा रही हैं जिनको आपको बारी-बारी करना होगा प्रथम बार आपको इस मंत्र का जाब करना है ओम रित्यो भुजाया नमहा दूसरी बार आपको इस मंतर का जाब करना है ओम निलकंठाय नमहा तीसरी बार आपको इस मंतर का जाब करना है ओम रुद्राय नमहा चौती बार आपको इस खास मंतर का जाब करना है ओम शिवाय नमहा हाथ में फूल और चावल लेकर शिव जी का ध्यान करे और बन में ओम नमस्षिवाया इसका पांच पार स्मरण करे और चावल और फूल को शिवलिंग पर चड़ा दे इसके बाद ओम नमस्षिवाया इस खास मंत्र का आपको निरंतर उच्चारन करते रहना है फिर हाथ में चावल और पुश पुलेकर ओम पार्वतय नमहा इस खास मंत्र का उच्चारन कर माता पार्वती का ध्यान कर चावल पारत शिवलिंग पर चड़ा दे इसके बाद फिर मोली को और इसके बाद जनियू को पारत शिवलिंग पर चड़ा दे इसके बश्चात हल्दी और चंदन का तिलक भी लगा दे चावल अरपन करे और इसके बाद पुश पुचड़ा दे मीठे का भोग लगा दे भांग धतूरा और बेल पत्र शिवलिंग पचड़ा दे फिर अंत में शिव की आर्ति करे और प्रसाद आदी ले जो व्यक्ति इस प्रकार से पारत शिवलिंग की पूजा करता है इसे शिव के किरपा और सुक समरेदी आदी की प्राप्ती होती है तो दोस्तों अगर आप भी एक खास पारत शिवलिंग मंगवाना चाहते हैं तो आप कॉल या वाटसेप के माध्यम से हम से सीधे तोर पर संपर कर सकते हैं कॉल या वाटसेप करने के लिए अभी इस नंबर को टाइल करें साथ दो नो शून्य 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 च्छे एक चार नो चार आप कॉल या वाटसेप के माध्यम से हम से सीधे तोर पर जुर कर इस पारत शिवलिंग को आज ही अपने घर मंगवा सकते हैं दोश्तों अगर आपको हमारी एक खास चानकारी यह वीडियो पसंदाई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे ज्यादा से ज्यादा शेर अवश्य करें धान्यवाद